अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel. आज हम आपके साथ Malai sandwich, pinwheel sandwich और Dahi Sandwich की रेसिपी शेयर की करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Malai sandwich के लिए इस्तेमाल करेंगे क्रीम आधा कप, काली मिर्च इस्तेमाल करेंगे वन फोर्थ टी स्पून, कुटी मिर्च इस्तेमाल करेंगे वन फोर्थ टी स्पून, नमक वन फोर्थ टी स्पून, oregano इस्तेमाल करेंगे one fourth tea spoon, mix herbs भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा हमने प्याज, एक दरमियानी प्याज लेनी है और उसको हमने आधा इस तरह चॉप कर लेना है, क्यूब्स में कट करनी है। आधी शिमला मिर्च हमने इसी तरीके से बारीक बारीक छोटे क्यूब्स में कट करनी है। बंद गोभी को हमने बारीक काट लेना है, तकरीबन तीन खाने के चम्मच लेना है। आधी गाजर एक हमने लेनी है, आधी गाजर उसको क्रश कर लेना है हमें और इस तरीके से बारीक हमने लेनी है और Bread Slices इस्तेमाल करने हैं। एक बाउल में प्याज, शिमला मिर्च, बंद गोभी, गाजर, नमक और oregano, कुटी लाल मिर्च और काली मिर्च और क्रीम शामिल करेंगे। सभी ingredients को बहुत अच्छे से मिक्स करके एक क्रीमी मिक्सचर तैयार करना है। इसकी मिक्सिंग बहुत अच्छे से करनी है। अब जो क्रीमी मिक्सचर तैयार किया है उसको हमें ब्रेड स्लाइस पे अप्लाई करना है। एक अच्छी लेयर हमने Bread Slices पे अप्लाई करनी है और सैंडविचेस तैयार करने हैं। Malai sandwiches तैयार हैं। आप जिस भी शेप में चाहें इसको कट करें और सर्व करें। Pin wheel sandwiches तैयार करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे Bread Slices, Cheese Slices, खोपरे की चटनी इस्तेमाल कर रहे हैं, आप हरी चटनी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वन फोर्थ कप Mayonnaise इस्तेमाल करेंगे हम यहाँ पर। इसके अलावा हम शिमला मिर्च, गाजर, बंद गोभी, केचप और स्प्रेड करेंगे हम थोड़ा सा मक्खन। एक बाउल में वन फोर्थ कप Mayonnaise शामिल करके हम इसमें डेढ़ चम्मच के बराबर खोपरे की चटनी इस्तेमाल करेंगे। आपने अगर हरी चटनी इस्तेमाल करनी है तो उसको टेस्ट करके अपने हिसाब से कि मिर्चें किस हिसाब से चाहिए उस हिसाब से आप इसमें शामिल करें। तो हमने यहाँ पर डेढ़ चम्मच खोपरे की चटनी इस्तेमाल की है। इसको अच्छे से मिक्स करना है।
तीन Bread Slices को हमें अच्छे से बेल लेना है और बेल कर थोड़ा पतला कर लेना है स्लाइसेस को। अब एक स्लाइस लेना है, उसके बॉटम पे हमें थोड़े से साइड पे हमें Butter अप्लाई करना है और इसके ऊपर हमें दूसरा स्लाइस रखकर इसको आपस में जोड़ देना है। हम मक्खन इसको जोड़ने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि तीन स्लाइसेस को आपस में जोड़ सकें। जो मिक्सचर हमने Mayonnaise और खोपरे की चटनी से तैयार किया है उसको अब हम इन स्लाइसेस पे अप्लाई करेंगे। एक अच्छी लेयर हमने अप्लाई करनी है क्योंकि इसमें हमने कोई भी मिर्च इस्तेमाल नहीं की है, तो जो भी फ्लेवर आएगा वो इसी चटनी से हमारे पास आना है। तो हम इस पे अप्लाई करते हैं अच्छी तरह से। फिर हम इस पे तीन Cheese slices रखेंगे। आपको अगर चीज़ फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप स्लाइसेस ना रखें, और अगर आप चेडर चीज़ या मोज़रेला चीज़ कद्दूकश करके रखना चाहें तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इन पर शिमला मिर्च की लेयर लगाएंगे। आप जिस तरीके से इस्तेमाल करना चाहें, थोड़ी या ज़्यादा अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। शिमला मिर्च डालने के बाद अब हम कद्दूकश की हुई गाजर इस पर शामिल करेंगे और अच्छे तरीके से इसको तीनों स्लाइसेस के ऊपर फैला देंगे। गाजर के बाद अब हमने कद्दूकश की हुई बंद गोभी इस्तेमाल करनी है, वो भी स्लाइसेस पर हम फैला देंगे। अब हम केचप आप अपने जायके के हिसाब से कि कम चाहिए या ज़्यादा, उस हिसाब से हम तीनों स्लाइसेस पर केचप अप्लाई करेंगे थोड़ा सा। अब हमने इन स्लाइस को आहिस्ता आहिस्ता से रोल करते जाना है। इसको हम अच्छे से रोल करेंगे और उसके बाद पाँच से सात मिनट के लिए इसको आप रेफ्रिजरेट कर लीजिए। फ्रिज में रखने से इसकी सेटिंग अच्छी हो जाती है, जिसकी वजह से कटिंग हम आराम से कर सकते हैं। तो हम इसकी कटिंग करते हैं। इनकी कटिंग करके हम इसके थोड़े थोड़े स्लाइसेस कर तैयार कर लेंगे। इसको फ्रिज में रखे बिना अगर हम कटिंग करेंगे तो ये इसकी कटिंग प्रॉपर हो नहीं पाएगी, तो हमें इसको कटिंग करने से पहले फ्रिज में रखना ज़रूरी है। Pin wheel sandwiches तैयार हैं।
Dahi Sandwich के लिए हम इस्तेमाल करेंगे दो कप के करीब दही, जिसका हमने पानी अच्छे से निकाल लिया है। वन फोर्थ कप Mayonnaise इस्तेमाल करेंगे, दो tbsp हम गाजर इस्तेमाल करेंगे, दो tbsp बंद गोभी और ऐसे ही हम आधी शिमला मिर्च के क्यूब्स इस्तेमाल करेंगे।
दही में Mayonnaise को अच्छे से मिक्स करना है। इतना मिक्स करना है हमें कि इसका एक क्रीमी टेक्सचर जो है तैयार हो जाए। तो हम इसकी मिक्सिंग करते हैं। दही और Mayonnaise में शिमला मिर्च, बंद गोभी और गाजर शामिल करें और अगर आप चाहें तो नमक, काली मिर्च भी इसमें शामिल कर सकते हैं और एक मिक्सचर तैयार कर लें इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके।
Bread slices पर दही और Mayonnaise वाला मिक्सचर एक अच्छी लेयर के साथ अप्लाई करके सैंडविचेस तैयार कर लें। Dahi sandwiches तैयार हैं। आप जिस भी शेप में चाहें इसको कट करके सर्व करें। हमारे पास Malai sandwich, pin wheel sandwich और Dahi Sandwich तैयार है। आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि कैसी रही।